हेलो फ्रेंड्स तो आज आज हम बनाने जा रहे हैं idli और इसमें मैंने ये जो चॉप किए हुए टमाटर, प्याज और कैप्सिकम और इसके बाद हम chutney प्रिपेयर करेंगे। ऑलरेडी रेडीमेड chutney मैंने ली है। ओके तो इसमें मैंने थोड़ा सा पानी और नमक डालकर उसमें ऐड किया है और इसमें हम एक तड़का लगाएँगे राई और पत्ते का, ठीक है। और जो कैप्सिकम, प्याज और टमाटर जो है वो मैंने idli के लिए प्रिपेयर किया। उसमें हम idli में थोड़े से ये जो वेजिटेबल्स हैं वो उसमें डालेंगे। ये हमारे जो chutney है वो रेडी हो गई हमारी idli के लिए। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें जो रेडीमेड idli का बैटर है वो। और कभी-कभी क्या होता है कि जो हमारी idli है वो परफेक्ट जो फूलती नहीं है, तो हम एक इसी तरह से कि जो बैटर है इसमें मैंने बैटर जितना चाहिए उतना बैटर मैंने उसमें लिया है पैन में और ये इसमें। और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और नमक ऐड करेंगे जैसे आपको चाहिए। उसको नमक डाल के अच्छे, और इसमें थोड़ा सा मैंने जो सोडा होता है वो मैंने बेकिंग सोडा थोड़ा सा मैंने उसमें ऐड किया और उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो क्या जो आपकी idli है वो एकदम अच्छे से फ्लफ़ी और फूल के आएगी। कई बार ऐसा होता है कि हम जो idli बनाते हैं वो फूलती नहीं है, तो ये जो है इसमें जब आप idli बनाएंगे तो एक बार इसी तरीके से आप ट्राई कीजिए, जो आपकी जो idli है वो फ्लफ़ी और एकदम अच्छे से बेक हो जाएगी। अब हम एक idli का जो पैन है वो लेंगे, इसमें हम थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करेंगे और जो बैटर है वो इसमें हम डालेंगे, जो हमारा बैटर रेडी हुआ है वो। ये जो हमने बैटर डाला है, जैसे हमने ये बैटर को मिक्स किया आपको लग रहा होगा, देखो थोड़ा सा फूला फूला सा लग रहा है। ओके, तो आपकी जो idli है वो इसी तरह से अच्छे से फूल के निकलेगी। ये हमारा बैटर इसमें हमने ऐड कर दिया। इसके बाद हम जो वेजिटेबल जो हमने चॉप किए हैं वो इसमें हम ऐड करेंगे, प्याज, टमाटर और कैप्सिकम। क्योंकि मेरे हस्बैंड को ये ऐसी वाली idli पसंद है, इसके लिए मैं ये एक इनके लिए अलग से idli बनाती हूँ। और आधी idli जो है वो नॉर्मल विदाउट वेजिटेबल की idli बनती है। आप इसको ट्राई कीजिए एक बार। और इस पे से इसमें हम थोड़ा सा जो धनिया पाउडर है उसको लास्ट में हम थोड़ा सा उसके ऊपर डाल देंगे।
ये टमाटर, मैंने सब टमाटर और प्याज थोड़े थोड़े इस पर हम डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। और बैटर एकदम ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो वो ऊपर से बाहर निकलेगा, जैसे idli जो है वो जैसे फूलेगी तब। ये हमने कैप्सिकम डाल, इसमें डाल दिया। और इसके बाद हम एक और idli बनाएंगे, जो सिंपल वाली idli हम यूँ खाते हैं वैसी वाली एक idli हम बनाएंगे। और ये जो हमारी idli है वो भी हमने रेडी कर दी है बैटर, और इसमें हमने डाल दिया है। और उसको आपको तुरंत जब ये idli बन जाती है आपको तुरंत उसको निकालना नहीं है, उसको थोड़ी देर ठंडे होने देना है और तो उसके बाद आप उसको निकालिए। देखो ये जो हमारी idli है, जो वेजिटेबल idli है वो हमारी रेडी है, ठीक है। और इसको जब ये ठंडी हो जाए उसके बाद इसको आप निकालिए तो वो आसानी से निकल भी जाएंगे। अगर आप गर्म में निकालेंगे तो वो टूट जाएंगी और अच्छे से निकलेगी नहीं। थोड़ी देर इसको आप बाहर रखिए और फिर निकालें तो वो अच्छे से निकल जाएगी। और ये देखो हमारी जो दूसरी वाली idli है वो, ओके।